तो प्रदेस पुलिस के द्वारा सभी ऐसे गैंस्टर लोगों के खिलाफ एक अवियान छेडा गया है जो ये अपरादी हैं जो ये माफिया हैं आखिर ये पाले किसके द्वारा गए है इसे हाथ आखिया हैं इनको मिट्टी में मिलाने का करेंगे कि आखिया वी आगा वोई हैं से जो ये कि दोई हैं शरादी हैं आखिया जाखियान आखियाonstै ढग दिनांग 24 फरई 2023 के सायंकाल उमेश पाल जो की 2005 के राजुपाल विधायक हत्या कांड का गवात है उनकी बरबर हत्या गाड़ी सवार बदमासों ने असलाह एवं बम इत्यादी चला कर की थी सरकार की तरफ से विधान सभा के पटल पे सभी अपराधियों के वुरुद कड़ी से कड़ी कारवाई करने के काश्वासन भी दिया गया था तथा उसी अनरूप पुलिस को इन सभी बदमाशों को कानून के दायरे में लाने के लिए निर्देश मिले थे इसी करम में आज प्रियागराज जन्पत के धूमन गंछत थाना चेतर में एक मुद्भेड हुई जिसमें की उस घटना में समलिद अरबाज पुत्र अफाक जो की मल्लापूर थानापूरा मुफती प्रियागराज का रहने वाला है पहले घायल हुआ तथा इसके पास से एक 32 बोर की पिस्टल बरामद हुई है इस पर आरोप है कि घटना के दिन जो क्रेटा गाड़ी इस्तमाल हुई थी उसका यह ट्राइवर था तथा उस दिन इसके द्वारा फाइरिंग भी की गई थी जब उपजार है तू अस्पताल लाया गया उस दौरान जो अभी तक की प्राप्त सुचना है उसके हिसाब से इसके मिर्थ होने की समाचार प्राप्त हुए है उत्तर प्रदेश शासन और उत्तर प्रदेश पुलिस के द्वारा सभी ऐसे पेशेवर, माफिया, एवर, गैंक्स्टर, लोगों के खिलाफ एक अवियान छेडा गया है और ऐसे शातिर और पेशेवर गतियों को संडक्षन देने वालों के विरुद्ध भी धारा एक सो बीस भी के तहट कारवाई की जाएगी